अगर दुनिया के सबसे अमीर लोगों को स्टडी किया जाए तो उनके डेली रूटीन में उनकी habits में बहुत सारी सिमिलरिटीज पाई जाती है। Warren Buffett, Elon Musk, Jeff Bezos, Bill Gates, Mark Zuckerberg, Ray Dalio जैसे billionaires को स्टडी करके मैं आज आपके लिए उनके डेली रूटीन्स और habits लेकर आया हूँ, जिन्हें आप कॉपी कर सकते हो। डॉक्टर विवेक बिंद्रा ने अपनी habits वाली वीडियो में बताया था कि billionaires का मतलब बड़ा मकान, लग्जरी गाड़ियाँ, प्राइवेट जेट, पीछे नौकर चाकर नहीं होता। बिलियनियर बनने के लिए आपको चाहिए इंटेलेक्चुअल, स्पिरिचुअल और mental power. If you really want to change your life, you just need to change your habits. So ये है billionaires की छह मोस्ट पावरफुल morning habits. पहली हैबिट, वेकिंग अप अर्ली। ज़्यादातर अमीर लोग सुबह जल्दी उठते हैं। अगर आप में जल्दी उठने का डिसिप्लिन नहीं है तो आप कामयाबी भूल जाइए। सुबह जल्दी उठने से आपको स्ट्रेस फ्री शांत वातावरण मिलता है, जिसमें आपका फोकस सबसे शार्प होता है। आपके पास लेजर शार्प फोकस होता है। लेजर इतना पावरफुल होता है कि कैंसर में भी छेद कर सकता है। ऐसे टाइम में अगर आप अपने गोल्स पर ध्यान दोगे तो आप ज़्यादातर लोगों को पछाड़ सकते हो, आप बाकियों से बहुत आगे जा सकते हो। इसी वजह से मुकेश अंबानी हर दिन एवरी डे सुबह साढ़े पाँच बजे उठते हैं। एप्पल के सीईओ टिम कुक हर दिन सुबह पाँच बजे उठते हैं। बड़े बड़े टॉप लेवल के लोग सुबह जल्दी उठना पसंद करते हैं क्योंकि उन्हें जल्दी उठने की पावर पता है। मुकेश अंबानी जैसा बिलियनर सुबह इतनी जल्दी क्यों उठता है? उसके पास इतना पैसा है, वो चाहे तो आराम से उठ सकता है, आलस कर सकता है। लेकिन अंबानी ने ये जो दौलत बनाई है वो सोते सोते नहीं बनाई है। वेक अप अर्ली, क्योंकि सब लोग नींद में सपने देख रहे होंगे और आप अपने सपनों को पूरा कर रहे होंगे। दूसरी आदत, book reading. Readers are leaders. दुनिया के सभी बड़े लीडर्स, सीईओज, सबसे शक्तिशाली और अमीर लोग हर दिन अलग अलग फील्ड्स पर किताबें पढ़ते हैं, जिससे वो बाकियों से आगे सोच सके। इलोन मस्क जब छोटे थे तब दिन की दो किताबें पढ़ लेते थे। वो बुक को चाट जाते थे। उन्होंने इतनी बुक्स पढ़ ली थी कि उनके पास पढ़ने के लिए किताबें खत्म हो गई। यही बंदा आज दुनिया का दूसरा सबसे अमीर इंसान है। इलोन मस्क ने सिर्फ किताबें पढ़कर रॉकेट साइंस सीख ली और अपनी खुद की रॉकेट साइंस की कंपनी स्पेसएक्स बना दी। इसी तरह बिल गेट्स जो दुनिया के पांचवें सबसे अमीर व्यक्ति हैं, वो हर हफ्ते एक किताब पढ़ते हैं। वॉरेन बफे दुनिया के सबसे अमीर इन्वेस्टर है, 500 पेज रोज पढ़ते हैं। जेफ बेजोस दुनिया के तीसरे सबसे अमीर आदमी हैं, अपनी कामयाबी का सारा क्रेडिट किताबों को देते हैं। You are the result of what you feed your mind and body with. अगर दिमाग में कचरा डालोगे तो कचरा ही मिलेगा। आज से नियम बना लो कि दिन में सिर्फ 30 मिनट रोज कोई ना कोई किताब पढ़ोगे। दो किताबें अगर सजेस्ट करूँ तो आप द मिलियनेयर फास्ट लेन और rich dad poor dad book से शुरू कर सकते हो। तीसरी habit, exercise daily. Most successful लोगों में जो एक और आदत कॉमन पाई जाती है वो है एक्सरसाइज। ज़्यादातर अमीर लोग मॉर्निंग में रनिंग, साइकिलिंग, स्विमिंग जैसी एक्सरसाइज करते हैं। बिल गेट्स रोज सुबह एक घंटा कसरत करते हैं। टॉम क्रूज डेली 10 मील तक रनिंग करते हैं। रिचर्ड ब्रैंसन रोज टेनिस खेलते हैं। एक्सरसाइज अमीर लोगों की लंबी उम्र का भी एक कारण है।
चौथी हैबिट, मेडिटेशन। कई करोड़पति और अरबपति अपनी सक्सेस का श्रेय मेडिटेशन को देते हैं। Tony Robbins, Ray Dalio, Arnold Schwarzenegger, Steve Jobs, Bill Gates, Jack Dorsey जैसे millionaires और billionaires में मेडिटेशन की हैबिट कॉमन पाई जाती है। और हो भी क्यों ना, मेडिटेशन उनके फोकस को बढ़ाता है, उनकी थिंकिंग को शार्प करता है, स्ट्रेस को रिड्यूस कर देता है, कॉन्फिडेंस को बढ़ा देता है, पावरफुल आइडियाज दिमाग में आते हैं। वो इंसान अपने सबकॉन्शियस माइंड की पावर को एक्टिवेट कर लेता है। मेडिटेशन लेफ्ट और राइट ब्रेन के कनेक्शन को और मजबूत कर देता है। मेडिटेशन के अनगिनत फायदे हैं, जो इसे करता है उसे इसके फायदे मिलते हैं। इसलिए गाइज आज से मेडिटेशन की आदत बनाने पर काम कीजिए। गूगल, एप्पल और अमेज़न जैसी बड़ी बड़ी कंपनियां अपने एम्प्लॉयज के लिए मेडिटेशन क्लासेस लगा रही है। पांचवी हैबिट, प्लानिंग। गाइस जब अमीर लोग उठते हैं तो उनको एग्जैक्टली पता होता है कि उन्हें क्या करना है। वहीं ज़्यादातर एवरेज लोगों को पता ही नहीं होता उन्हें क्या करना है पूरे दिन में। एवरेज लोग अपने दिन को प्लान नहीं करते, वहीं अमीर लोग अपने तीन साल को प्लान कर देते हैं। उन्हें पता होता है कि वो तीन साल बाद कहाँ होंगे, उनका लॉन्ग टर्म का विजन होता है। आने वाले तीन सालों में क्या होगा वो इस पर डिपेंड करता है कि आज आप क्या करते हो। वो अपने दिन को प्लान करते हैं और गाइस सक्सेस प्लानिंग से ही मिलती है। तो सुबह अपने दिन को प्लान जरूर करिए। गाइस अमीर लोग कैसे अपना टाइम टेबल बनाते हैं, कैसे अपने गोल सेट करते हैं, किस तरह की टेक्निक्स वो यूज करते हैं, इस पर एक अलग वीडियो बन सकता है। अगर आप चाहते हैं कि इस टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट करके बताइए। छठी हैबिट, अफर्मेशंस। गाइस अमीर लोगों के अमीर होने का सबसे बड़ा कारण होता है उनके सोचने का तरीका। इसलिए कहा जाता है कि पैसा दिमाग से कमाया जाता है, सिर्फ मेहनत करने से कुछ नहीं मिलता। अमीर लोगों के पास एक ऐसा बिलीफ सिस्टम होता है, ऐसा माइंडसेट होता है जो उनको अमीर बना देता है। अगर कोई अमीर आदमी अपनी सारी दौलत खो दे तो उसे फिर से अमीर बनने में टाइम नहीं लगेगा ज़्यादा, क्योंकि उनको पता है कि कैसे पैसा कमाना है। वहीं अगर किसी की लॉटरी लग जाए तो ये गारंटी है कि वो फिर गरीब हो जाएगा, क्योंकि उसे पैसे बनाना नहीं आता, उसे नहीं पता दौलत कैसे संभालनी है। गुड न्यूज़ यहाँ पर यह है कि आप भी अपने आप को ट्रेन कर सकते हो अमीर लोगों की तरह सोचने के लिए। अमीर लोग जिस तरीके से सोचते हैं वो उन्होंने सालों की ट्रेनिंग से सीखा है, आप भी सीख सकते हो। कैसे सीख सकते हो? अफर्मेशन के जरिए। अफर्मेशन कुछ लाइन्स होती है जिसे आप अपने आप को रोज कहते हो अपने सबकॉन्शियस माइंड को रीप्रोग्राम करने के लिए। ये लाइन इस प्रकार से होती है कि मैं जो कुछ भी करता हूँ उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी है, मेरी लाइफ में जो कुछ भी होता है उसके लिए मैं ही रिस्पॉन्सिबल हूँ, मैं भी अमीर बन सकता हूँ, मैं अमीर हूँ, पैसा हर जगह मौजूद है, पैसे को मैं अट्रैक्ट कर रहा हूँ। इस तरह की लाइन्स होती है। आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं या खुद की लाइन्स भी बना सकते हैं इस तरीके से। सो गाइज आज मैंने छह habits आपको बताई। सुबह जल्दी उठना, रोज कोई ना कोई किताब पढ़ना, रोज एक्सरसाइज करना, हर सुबह ध्यान करना, दिन को प्लान करना और अफर्मेशन से अपने दिमाग को रिप्रोग्राम करना।